नमस्कार, आप सभी का बेहद ही स्वागत है हमारे विशेष कार्यक्रम कालचक्र में और मैं हूं आपके साथ आरज़ू दुबे। तो दर्शकों, कालचक्र में हम लोग बात करेंगे आपके राशिफल के बारे में, जानेंगे कि आज का दिन आपका कैसा बीतने वाला है। Acharya Himanshu Upmanyu जी के माध्यम से, जो कि इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में ही मौजूद हैं। तो चलिए सबसे पहले मिलकर स्वागत कर लेते हैं आचार्य जी का। राधे राधे आचार्य जी।
राधे राधे। रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे रघुनाथाय नाथाय सीताय पतये नमः। आप सभी दर्शकों को राधे राधे।
आचार्य जी, सबसे पहले जान लेते हैं आज की तिथि और नक्षत्र।
जी, आज दिनांक है 30 अक्टूबर सन 2022, दिन है रविवार का, तिथि है पंचमी, जो प्रातःकालीन आठ बजकर चौदह मिनट तक रहेगी, उसके पश्चात षष्ठमी तिथि लग जाएगी। मूल नक्षत्र है आज के दिन जो दस बजकर चौंतीस मिनट प्रातः काल तक रहने वाला है।
बिल्कुल, तो चलिए दर्शकों, अब चलते हैं आपके राशि फल की तरफ, जानेंगे कि 12 राशियों का हाल आज का कैसा होने वाला है। आचार्य जी, सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष, वृषभ और मिथुन के बारे में।
जी, मेष राशि के जातकों को मैं बता दूं, आज के दिन आपके जीवन साथी के साथ मुझे विवाद होने के योग दिखते हैं। पुरुष जो हैं मेष राशि के जातक, उनके लिए कह रहा हूं मैं, ये महिलाओं के लिए नहीं है कि जो उनके जीवन साथी हैं, जो उनकी जीवन संगिनी है, आज के दिन उनके साथ विवाद हो सकता है। साथ ही शारीरिक परिस्थितियां भी मुझे कुछ ना कुछ बिगड़ती हुई दिखाई दे रही हैं। शारीरिक परिस्थितियां मेष राशि के जातकों के लिए वर्तमान समय पर मुझे काफी दिनों के लिए अच्छी नहीं दिख रही हैं। बीते हुए समय और आने वाले समय दोनों ही समयों का मैं जोड़ बता रहा हूं ये आपको। अब बात कर ली जाए अगर वृष राशि के जातकों के बारे में, तो वृष राशि के जातकों का भी आज का दिन अच्छा नहीं है। आज आप अपने लिए जो भी बुरा सोच सकते हैं वो बुरा आज के दिन आपके साथ घटित हो सकता है। आप सोचेंगे कि ये तो मैंने बुरा सपने में भी नहीं सोचा था, ये तो वो भी हो गया, तो हाँ, आज का दिन वही है आपके लिए। कोई भी आपके ऊपर विपत्ति आ सकती है, कर्ज आपके ऊपर बढ़ सकता है या आपके दुश्मन आपके खिलाफ कुछ कर सकते हैं। शारीरिक विफलता भी एक कारण हो सकती है आपके परेशान होने का। अब बात की जाए अगर मिथुन राशि के जातकों के बारे में, तो मिथुन राशि के जातक जो चाहे वो पा सकते हैं। जो भी उनके सुख संसाधन से जुड़ी हुई वस्तुएं हैं वो उन्हें बड़ी आसानी से पा सकते हैं, क्योंकि आज के दिन हर प्रकार का सुख मिलना मुझे तय दिखता है। और साथ ही जो संतान है आज के दिन आपकी, वो निश्चित ही आपको कोई सुख के क्षण आप आज के दिन में देने वाली है।
तो चलिए दर्शकों, अब बात कर लेते हैं कर्क, सिंह और कन्या के बारे में। आचार्य जी।
जी, कर्क राशि के जातकों के लिए मैं बता दूं, आज का दिन ठीक ठीक व्यतीत होने वाला है। ठीक क्या है आज के दिन? आपकी शारीरिक विफलताएं जो हैं, जो शारीरिक समस्याएं हैं, उनमें कहीं ना कहीं आज के दिन आपको लाभ मिलने वाला है। और साथ ही आज के दिन आपके मित्रों में वृद्धि हो जाए, मुझे ऐसे योग बनते हुए दिख रहे हैं। नए दोस्त बनेंगे आपके, और जो पुराने दोस्त हैं वो आपके जीवन में आगे बढ़ने में सहयोग करेंगे। इसके साथ ही अगर आपका प्रेम प्रसंग चल रहा है तो मैं आपको सलाह दे दूं, आज के दिन आप उसे अपने पारिवारिक जनों को बता सकते हैं। निश्चित ही परिवार आपके पक्ष में फैसला करने में विलंब नहीं करेगा। अब बात की जाए अगर सिंह राशि के जातकों के बारे में, तो सिंह राशि के जो जातक हैं आज के दिन धन तो उनका बढ़ने वाला है, लेकिन साथ ही शारीरिक समस्याएं भी लेकर आने वाला है। शारीरिक समस्या आपका जितना धन बढ़ेगा उतनी ही बढ़ती चली जाएगी। ग्रह योग ही ऐसे हैं जो आपको राहत नहीं देते हुए दिखते हैं। अब बात की जाए अगर कन्या के बारे में, तो कन्या राशि के जातकों को बता दूंगा आपके घर में कुछ नया धन आने वाला है। आपके रोजगार को, आपके व्यापार को कुछ अधिक धन की प्राप्ति होने के जैसे योग मुझे बनते हुए दिख रहे हैं, लेकिन साथ ही कुछ भय के क्षण भी आज के दिन आपको दिखने वाले हैं। कोई ऐसा कार्य आपके आसपास संपादित हो जाएगा जिससे मन में भय स्थापित हो सकता है।
छह राशियों का हाल हम लोगों ने समझ लिया है, इसी क्रम के अनुसार आगे बढ़ेंगे और जान लेंगे तुला, वृश्चिक और धनु के बारे में। आचार्य जी।
जी, तुला राशि के जातक जो है, मैं कहना चाहूंगा आज का दिन उनका है। जो चाहते हैं वो आज के दिन उसे पा सकते हैं। जो भी, मैं ये नहीं कह रहा हूं ये बनेगा वो बिगड़ेगा, आप जो चाहते हैं वो आज के दिन बन जाएगा। तो सिर्फ आज के दिन का आनंद लें और अपने अधूरे पड़े हुए सभी कार्यों को आज के दिन आप पूरा कर लें। अब बात की जाए अगली राशि वृश्चिक के बारे में। वृश्चिक राशि के जातकों को बता दूं, आज के दिन उनके जमा धनकोष में वृद्धि होने वाली है। ऐसा धन आएगा जो एकत्रित होने के योग बनते हुए दिख रहे हैं, लेकिन इसके लिए आपको सावधानी रखनी होगी। आपको अपने धन के प्रति सचेत रहना होगा अपने आसपास के लोगों से, क्योंकि वह प्लान कर रहे हैं, कहीं ना कहीं विचार कर रहे हैं कि आपको आर्थिक नुकसान पहुंचा दिया जाए। तो सचेत रहें, निश्चित ही आपकी धन वृद्धि हो जाएगी और सचेत ना रहने पर धन का नुकसान। अब बात की जाए धनुराशि के जातकों के बारे में, तो धनुराशि के जो जातक हैं आज का दिन उनका बहुत अच्छा है। सिर्फ एक समस्या है, बहुत छोटी सी समस्या है, आपकी मनः स्थिति। अगर आप अपनी मनः स्थिति को बेहतर रख पाने में सक्षम रहे आज के दिन, तो आप भी जो चाहेंगे वो पा जाएंगे। जैसे मैंने तुला राशि के जातकों के लिए कहा, वैसी परिस्थितियां आज के दिन आपके लिए बनेंगी, लेकिन आपको अपनी नीचे ऊपर होती हुई मनः स्थिति पर नियंत्रण रखना होगा।
आखिरी तीन राशियां हमारी बची हुई हैं, मकर, कुंभ और मीन। आचार्य जी।
जी, मकर राशि के जातकों को मैं बता दूं आज का दिन अच्छा नहीं है। उसका कारण यह है कि आज के दिन कहीं ना कहीं आपकी पारिवारिक परिस्थितियां विवादास्पद मुझे दिख रही हैं। परिवार में विवाद के योग बनते दिख रहे हैं, साथ ही अनर्गल तरीके से धन का खर्च भी आपको आज के दिन करना पड़ जाएगा।
परिस्थितियां बड़ी ही चिंताजनक हैं आपके लिए, तो आपको थोड़ी सी सावधानी आज के दिन अपने किसी भी वक्तव्य पर रखनी होगी। अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो निश्चित ही परिस्थितियां आपके विपक्ष में होंगी। अब बात की जाए कुंभ राशि के जातकों के बारे में, तो कुंभ राशि के जातकों के लिए आज वो सब कुछ होगा जो उन्हें खुश कर सकता है। उनके लिए प्रसन्नता, सुख के आज कई अवसर आज के दिन में बनने वाले हैं। मैं कहूं आप कोई कार्य चाहते हैं जिससे आपको प्रसन्नता होगी तो आज के दिन आप उस कार्य को संपादित कर लें। निश्चित ही आपके लिए आज का दिन सुखमय व्यतीत होने वाला है। बात की जाए मीन राशि के जातकों के बारे में, तो आज के दिन आपकी कार्य सफल होंगे और विशेषकर वह कार्य आपके सफल होंगे अगर आपको किसी संपत्ति को खरीदना है, किसी प्रॉपर्टी को खरीदना है, किसी वाहन को खरीदना है या किसी भी प्रकार की वस्तु को खरीद कर अपने घर लाना है, तो ऐसे कार्य में आज के दिन आपको सफलता प्राप्त होगी और ऐसे कार्य में किया गया निवेश आपका निश्चित ही आने वाले समय में आपको अच्छा रिटर्न प्रदान करेगा।
बिल्कुल, तो बारह राशियों का हाल हम लोगों ने समझ लिया है। अब आगे बढ़ते हैं और जानेंगे कि आज का शुभ और अशुभ मुहूर्त कब है। आचार्य जी।
जी, आज के दिन का जो rahu kaal है वह चार बजकर दस मिनट से पांच बजकर चालीस मिनट सायं काल तक रहने वाला है और गुलिक काल दो बजकर पचास मिनट से चार बजकर दस मिनट तक रहने वाला है। यह वह अशुभ समय है जब आपको कोई भी अच्छा कार्य नहीं करना चाहिए। बात की जाए abhijeet muhurt की, तो abhijeet muhurt आज के दिन का ग्यारह बजकर इकतालीस मिनट से बारह बजकर अट्ठाईस मिनट मध्याह्न काल में है। आप कोई भी शुभ मांगलिक कार्य इस समय पर कर सकते हैं।
बिल्कुल आचार्य जी, आज जिन लोगों का राशिफल अच्छा नहीं है या फिर कोई भी शुभ अवसर है उनके लिए जिससे वो अपने दिन को और बेहतर बना सकते हैं, उनके लिए क्या उपाय लेकर आए हैं आप?
जी, आज के दिन मैं बता दूं, आज षष्ठमी है जिसे छठ के रूप में पूजा जाता है। तो आज के दिन मां छठ के पूजन पे भगवान सूर्य नारायण को अर्घ तो प्रदान ही किया जाता है, साथ ही आज रविवार का दिन है तो मैं बस इतना ही कहूंगा, भगवान सूर्य का स्मरण कर लें और उनको एक लोटा तांबे के जल में, तांबे के लोटे में जल उनको प्रदान कर दें। निश्चित ही भगवान सूर्य आपके जीवन की सभी विपदाएं और बाधाओं का हरण कर लेंगे।
बिल्कुल, तो चलिए आज के लिए कालचक्र में बस इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नए विषय के साथ आपके दिन भर के राशियों के हाल के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए और बेहद खुश रहिए। नमस्कार।